ओम शांति। आज 19 जून 2021 है। कल आप सभी ने अपने स्वमानों की और अपने टाइटल्स की लिस्ट अवश्य ही बनाई होगी, तो आज उन स्वमानों को हम अनुभव करेंगे। हर घंटे में एक एक स्वमान, एक एक टाइटल को हम लें और उसे गहराई से हम अनुभव करें और उसे पक्का करते जाएं। सुनते हैं आज का Slogan. जब थकावट फील हो तो खुशी में डांस करो, इससे मूड चेंज हो जाएगी। एक है शारीरिक थकावट और दूसरी है मानसिक थकावट। जब शरीर को थकावट की फीलिंग होती है तो हम उसे दूर करने के लिए कई उपाय अपनाते हैं। चाय, कॉफ़ी या शरबत पीते हैं और थोड़ी देर के लिए शरीर को रेस्ट करने के टाइम देते हैं, तो उससे शरीर की थकावट दूर हो जाती है। परंतु ये मानसिक थकावट क्या है और उसे दूर कैसे करें? जब जीवन में जो रूटीन जैसा लगने लगता है जीवन और उससे बोरिंग फीलिंग आती है, मन में कभी-कभी चिड़चिड़ापन आता है, कभी कंफ्यूजन आते हैं, कोई खुशी या कोई उमंग उत्साह, कोई नयापन अनुभव नहीं होता, तो ये सब मन की थकावट की निशानी है। तो इन सब थकावट को दूर करने के लिए बाबा ने हमें बहुत सहज उपाय बताई है और वो है बाबा की अच्छी अच्छी उमंग उत्साह भरे, खुशियों भरे गीत सुनना। दुनिया में भी कहते हैं इंस्पिरेशनल एंड मोटिवेशनल सॉन्ग्स हमें सुननी चाहिए, क्योंकि ऐसे गीतों को सुनने से हमारे मन की एनर्जी लेवल चेंज हो जाती है। मन की थकावट तब आती है जब मन के अंदर चलने वाले जो विचार है, उस विचारों की एनर्जी लो लेवल की होती है। लो लेवल के विचार की एनर्जी जो है बहुत मन को थकाती है और ये बार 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 हम करते हैं विचार, तो वो एक विशेष साइकिल बन जाता है। इस विशेष साइकिल को उस समय तोड़ने की बहुत आवश्यकता होती है ताकि हम मन की थकावट को दूर करें। तो उसको तोड़ने के लिए ही बाबा कहते हैं ऐसे उमंग उत्साह भरे, खुशियों भरे गीत सुनो। तो इसको सुनने से हमारी एनर्जी लेवल हाई हो जाती है और खुशी से मन नाचने लगता है। न केवल मन कभी-कभी इतना खुश हो जाता है, इतना एनर्जी लेवल हाई हो जाती है कि शरीर भी नाचने लगता है। इसलिए आज के Slogan में कहा कि मन की थकावट को दूर करना है तो खुशी से नाचो। तो हम सब भी ऐसे गीतों को सुने, सुनाएं और सदा खुश रहे, मन की थकावट को सदा दूर रखे अपने से। ओम शांति।